Hello friends, welcome to Solar Gyan and R news channel. आपने इससे मेरा जस्ट पहले वीडियो देखा होगा PM-कुसुम के अंतर्गत, और वो वीडियो काफ़ी बड़ा बन जाता है। इसमें मैंने केवल कंपोनेंट ए और प्लस कुसुम का जो बैकग्राउंड और ऑब्जेक्टिव है वो मैंने कवर किया था। और आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं Component B और Component C को कवर करूँगा। तो हम बात करते हैं Component B और सी के ऊपर। कंपोनेंट ए में ऑलरेडी मैंने आपको जस्ट एक ब्रीफ बता देता हूँ कि क्या है। तो PM-कुसुम के अंतर्गत तीन कंपोनेंट है, कंपोनेंट ए, Component B और Component C। जो कंपोनेंट ए है बेसिकली दस हज़ार मेगावाट का इसमें टारगेट रखा गया decentralise renewable energy plants specially solars. तो इसमें क्या मॉडलिटीज हो सकती है, किस तरीके से इसमें क्या सब्सिडी है गवर्नमेंट और किस तरीके से प्रोजेक्ट लगा सकते हैं, ये मैंने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। आज का जो टॉपिक जो है इसमें Component B और Component C के ऊपर है, उस पर मैं कवर करने जा रहा हूँ। तो हम बात करते हैं Component B की। तो Component B एक बहुत एक इम्पॉर्टेंट है। तो Component B जैसा कि बताया कि जो स्टैंड अलोन जो पंप हैं उनको सोलाइज करने का इसमें Component B में टारगेट रखा गया है। तो अगर इस Component B को फुल्ली अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है, इस स्कीम के अंतर्गत हो जाता है, तो उसके क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो बताया कि reduction of irrigation cost of around fifty thousand per year for अगर पाँच हार्स पावर्स का पंप है, फाइव एच पी का पंप है, इस केस में जो Component B है डीजी से चलने वाले पंप्स हैं, तो अगर ये सोलाइज कर दिया जाता है इस पंप को, तो जो फार्मर्स हैं उनकी सेविंग कितनी हो सकती है, फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर तक की सेविंग हो सकती है। तो काफ़ी ह्यूज सेविंग हम बोल सकते हैं इसमें। Reliable source of irrigation to farmers, obviously reliability बढ़ जाएगी आपको। डीजल कॉस्ट भी आपको सेविंग होगी फार्मर्स की। तो ये सब इफेक्टिवली वही उसी मॉनेटरी टर्म्स में बताया कि फिफ्टी थाउजेंड तक की आपकी सेविंग हो सकती है अगर फाइव हार्स पावर के पंप है और डीजल पे चला रहे हैं और उसको आप सोलर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो आपकी सेविंग पचास हज़ार तक की सेविंग हो सकती है एक साल की। सेविंग होने से क्या होगा, फार्मर्स की इनकम भी बढ़ेगी, लिविंग कंडीशंस भी अच्छी होगी। इसके बाद इसमें यह बोला गया कि <coughs> इन फ्यूचर अगर उस एरिया में अगर ग्रिड आ जाता है, अगर उस पंप को ग्रिड से कनेक्ट किया जाता है, तो आपका जो सोलर पैनल जो है वो भी ग्रिड से कनेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपकी जो इनकम है और बढ़ सकती है। कैसे कि options to connect the grid in future wherever grid supply is available and feed surplus power to grid to get additional. Generally जो, जो किसान होते हैं पूरे तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ दिन तो पंप चलाते नहीं, ज़रूरत नहीं पड़ती है। मैक्सिमम एक सौ पचास जो एक एवरेज जो डेटा निकल के एक सौ पचास दिन की ज़रूरत पड़ती है।
तो इस वाले केस में जो स्टैंड अलोन पंप है, इस केस में आप इसके अलावा और भी बहुत सारे एक्सेसरीज को यूज कर सकते हैं। इरिगेशन के अलावा, पंप के अलावा जो है सोलर पैनल अगर लग गया है तो हमेशा तो आपको इरिगेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पंप चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा बहुत सारे एक्सेसरीज और भी जो पंप है उसको आप यूज कर सकते हैं। इसमें यही बताया गया है कि अगर मान लीजिए ग्रिड अगर आ जाता है और ये जो पंप ग्रिड से कनेक्ट हो जाता है तो आपकी तो 150 दिन तक ही आपको एवरेज जो है इतनी ज़रूरत पड़ती है। उसके अलावा जो इसमें से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी उसको आप ग्रिड में दे सकते हैं और जो भी टैरिफ होगा, जो एक गवर्नमेंट जो रेट डिसाइड करेगी, रेगुलेटर जो डिसाइड करेगा, उस टैरिफ पर आप डिस्कॉम को इलेक्ट्रिसिटी बेच सकते हैं, तो उससे भी आपकी इनकम बढ़ जाएगी। No additional electric loads on the grid for the agriculture pumps, और एक्स्ट्रा बर्डन नहीं आएगा। अगर आप अगर ग्रिड से कनेक्ट करते हैं तो ग्रिड के ऊपर भी और एक्स्ट्रा लोड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑलरेडी जो है पंप ये ऑलरेडी सोलराइज है और सोलर से पंप है। इन इनफैक्ट हम ये बोल सकते हैं कि ग्रिड में और ज़्यादा एक्सेस सप्लाई जाएगी, तो एक एडवांटेज ही है। डी डिजिटलाइजेशन मतलब डीजल की हम चीज़ों को हम कर सकते हैं और डीजल जो है, डीजल या पेट्रोल जो भी हम बाहर से भी मंगवाते हैं, सेवेंटी एट्टी परसेंट जो बाहर से इम्पोर्ट होता है, तो एक फॉरेन एक्सचेंज की भी सेविंग हो जाएगी। और ये जो मैंने बताया दिया आपको कि since pumps are generally used for the limited period से 150 days in year, the installed solar capacity can be utilized for the remaining days by using universal solar pump controller. Solar pump controller आप लगा करके और भी बहुत सारे जो इक्विपमेंट्स हैं, इसको आप इस इसके सोलर पैनल के थ्रू जो पावर जो आ रही है इसके थ्रू आप इसको और भी यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और इन फ्यूचर में ग्रिड आ जाता है तो ऑब्वियसली आप ग्रिड में भी सप्लाई दे सकते हैं और उससे भी आप इनकम जनरेट कर सकते हैं। अब Component B में है क्या चीज़, तो Component B में जो है आपका जो टोटल टारगेट रखा गया है पंप को सोलाइज करने का, जो स्टैंड अलोन जो डीजल जनरेटेड जो डीजी डीजल पर चलने वाले पंप है, स्टैंड अलोन जो पंप है, टोटल जो 20 लाख का टारगेट रखा गया है, 20 लैक्स का टारगेट रखा गया है। <coughs> और ये 20 लैक्स अगर टारगेट जो रखा गया, अगर हम लोग पूरा अचीव कर लेते हैं तो इससे हमारी कैपेसिटी जो है 9.6 गीगावाट, 9600 मेगावाट की कैपेसिटी भी आ जाएगी। तो देखिए कितना बड़ा एडवांटेज है, बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। इसमें जो पंप की जो कैपेसिटी, जो मैक्सिमम पंप कैपेसिटी रखा गया है इसमें 7.5 हॉर्स पावर का रखा गया है। इससे बड़े पंप कैपेसिटी के लिए सब्सिडी अवेलेबल नहीं है, हालाँकि आप कर सकते हैं, जो इससे बड़े पंप हैं उनको आप सोलराइज कर सकते हैं, लेकिन सब्सिडी की जो लिमिट है 7.5 हॉर्स पावर के इक्विवेलेंट जो है उसके इक्विवेलेंट ही मिलेगी आपको। Solar PV capacity permitted as per the MNRE specification, जो भी आप सोलर प्लांट लगाएंगे उसकी जो स्पेसिफिकेशन होगी वो मिनिस्ट्री जो है डिसाइड करेगी।
देखिए इसमें बताया कि higher capacity pumps allowed with limit of C F A up to the seven point five horse power. आप बड़े पंप भी लगा सकते हैं, सोलाइज कर सकते हैं, लेकिन इसकी जो लिमिट होगी आपकी seven point five horse power के इक्विवेलेंट जो होगी सब्सिडी वही उसी के होगी। इसमें अब ये पंप जो है ये इस स्कीम के अंतर्गत एलिजिबल कौन लोग हैं, कौन लोग हो सकते हैं इसमें? तो individual farmers, water user association and community cluster based irrigation system eligible under this scheme, ये लोग इसमें एलिजिबल हैं। अब इसमें सब्सिडी कितनी रखी गई है, तो सब्सिडी जो इसमें तो बेंचमार्क कॉस्ट या जो टेंडर निकाला जाएगा, जो Component B के लिए जो बोला गया है कि एक सेंट्रलाइज टेंडर निकलेगा और इसमें टेंडर निकला भी है। जो ई ई एस एल जो कंपनी है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत, उसको इसमें मैंडेट दिया गया है, उसने एक सेंट्रलाइज टेंडर निकाला था। तो इसमें जो भी सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंट या सब्सिडी जो बोलते हैं, सब्सिडी बेंचमार्क कॉस्ट या जो स्टेट वाइज जो रेट निकल के आया है उस रेट का जो भी इसमें कम होगा, बेंचमार्क कॉस्ट या जो रेट होगा जो भी कम होगा उस पर सब्सिडी दी जाएगी। और सब्सिडी जो है थर्टी परसेंट इसमें रखा गया है कि, और जो स्पेशल कैटेगरी के स्टेट्स हैं, स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स उनको बोलते हैं जैसे north eastern states including Sikkim, hilly states जैसे कि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, आइलैंड हैं आपके अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, ये जो आइलैंड हैं इनको स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स बोलते हैं। तो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में जो सब्सिडी जो प्रोविजन रखा गया है, बेंचमार्क कॉस्ट या जो भी टेंडर कॉस्ट जो भी कम होगा उसका फिफ्टी परसेंट इसमें मिल सकता है। इसके अलावा जो अदर स्टेट्स में जो है उनको थर्टी परसेंट अप मिलेगा। जो टोटल जो भी प्रोजेक्ट कॉस्ट है उसका थर्टी परसेंट जो है आपको एज ए सब्सिडी दिया जाएगा। थर्टी परसेंट आपको स्टेट गवर्नमेंट देगी, तीस परसेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे रही है, तीस परसेंट आपको स्टेट गवर्नमेंट देगी, साठ परसेंट हो गया। उसके बाद जो बैलेंस अमाउंट है फोर्टी परसेंट, उस केस में बैंक फाइनेंस कर देगा आपको, बैंक फाइनेंस तीस परसेंट तक कर देगा आपको। तो तीस परसेंट आपको सेंट्रल गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है, तीस परसेंट आपको स्टेट गवर्नमेंट दे रही है, तीस परसेंट जो है आपको बैंक फाइनेंस कर देगा, दस परसेंट जो आपको है आपको खुद देना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि आपको ज़रूरत ही नहीं है, बहुत ही कम आपके ऊपर बर्डन आएगा। जो जो फार्मर्स हैं या जो एसोसिएशन है, मतलब ये स्कीम इस तरीके से बनाई गई है कि एक आपके ऊपर बर्डन भी कम आए और, और ये इम्प्लीमेंट भी सक्सेसफुली हो जाए। लेकिन इसका दूसरा डिसएडवांटेज भी हम ये बोल सकते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी पड़ती है कि स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन है। हालाँकि हालाँकि अगर देखा जाए तो स्कीम काफ़ी सक्सेसफुल है और स्टेट भी काफ़ी इंटरेस्टेड है, क्योंकि <coughs> स्टेट्स भी चाहते हैं कि ये इम्प्लीमेंट हो प्रॉपरली, क्योंकि बहुत सब्सिडी जो है स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडी भी काफ़ी जाती है इसमें, तो स्टेट्स भी चाहते हैं कि इसमें ये स्कीम इम्प्लीमेंट हो। तो आप समझ ही गए होंगे सब्सिडी जो है, जो बेंचमार्क कॉस्ट या टेंडर के थ्रू जो भी कॉस्ट निकल के आ रही है, जो कम होगा उसमें सब्सिडी दी जाएगी। उसका जो थर्टी परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट देगा, थर्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट देगा, thirty percent bank loan finance कर देगा और दस परसेंट ही आपको देना पड़ेगा।
Implementation through discom, agriculture department, minor irrigation. आखिर इस स्कीम के अंतर्गत जो Component B है इसमें कौन इंप्लीमेंट कर सकता है, तो इसमें बोला है कि डिस्कॉम भी इंप्लीमेंट कर सकता है, नहीं तो एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट है उस पर्टिकुलर जो भी स्टेट्स में जो डिपार्टमेंट है वो एक इस स्कीम को इंप्लीमेंट कर सकता है, या माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट है या एनी अदर डिपार्टमेंट, जो भी स्टेट गवर्नमेंट जिसको भी डेजिग्नेट करती है इस स्कीम को इंप्लीमेंट करने के लिए वो इंप्लीमेंट कर सकता है। <coughs> इसके लिए जो, जो भी डिपार्टमेंट इंप्लीमेंट करेगा उसके लिए उसको मैन पावर और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो उसके लिए जिसमें सर्विस चार्ज बोला गया है कि जो, जो भी सी एफ ए जो दिया जाएगा उसका दो परसेंट जो है आपका service as a service charge दिया जाएगा। M N R E to retain some part of service charge for centralise I C activities. M N R E जो है कुछ पोर्शन इसमें कुछ अमाउंट रख लेगी, उसका रीज़न ये है कि कुछ पब्लिसाइज करना है, कुछ अगर ऑनलाइन सिस्टम अगर हमें इंप्लीमेंट करना है या कुछ ऐसे भी चीज़ें एडवर्टाइज, बहुत सारी चीज़ें जो है उसके लिए मिनिस्ट्री जो है कुछ इसमें चार्जेस रख लेगी। Priority to small and marginal farmers and preference to the farmers using micro irrigation system. बहुत क्लियरली बताया उसमें कि जो मार्जिनल फार्मर्स हैं, मतलब जो छोटे किसान हैं, उनको दिया जाएगा, और जो minor irrigation system, minor, micro irrigation system, micro irrigation system से मतलब है कि जैसे स्प्रिंकल बेस्ड या फवारा बेस्ड, इस टाइप से बहुत सारे इरिगेशन सिस्टम को यूज़ करते हैं, तो उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा। Sizing of pump based on water table in the area, land covered and quantity of water required for irrigation. जो भी पंप की साइजिंग, एक्चुअली पंप की साइजिंग पर ही जो सब्सिडी है उस पर डिपेंड होता है। तो पंप की साइजिंग जो है इन सब पैरामीटर पर डिपेंड करेगा आपका कि जो भी उस पर्टिकुलर एरिया में वाटर टेबल कितना है, मतलब कितने देर तक आपको वाटर मिलता है, कितने लैंड आपको कवर करने हैं इरिगेशन के लिए, और क्या आपकी वाटर की क्वांटिटी रिक्वायर्ड होगी। तो इन सब चीज़ों, इन सब पैरामीटर पर ही पंप की कैपेसिटी डिसाइड होगी और पंप की कैपेसिटी पर ही सब्सिडी डिसाइड होगी। Convergence with present scheme on promotion of micro irrigation system and replacement of agriculture pump with energy efficient pump. इसमें ये भी बोला कि जो भी आपके पास एग्जिस्टिंग पंप है वो हो सकता है कि एफिशिएंट ना हो, तो इसमें ये मैंडेटरी है कि energy efficient pump, energy efficient pump से रिप्लेस किया जाएगा, मतलब solar panel plus energy efficient pump जो है उसको इस स्कीम में रखा गया है। Indigenous component to be used, मतलब मेड इन इंडिया होना चाहिए, इंडिजीनियस कंपोनेंट ही यूज किया जाएगा, पंप प्लस सोलर पैनल दोनों की बात हो रही है। In dark black zones, dark black zones उनको बोलते हैं कि जहाँ पर अगर वाटर लेवल काफ़ी नीचे की तरफ है, आ, बहुत नीचे, बहुत वहाँ पर ओवर एक्सप्लॉयटेशन हुआ है, डार्क जोन और ब्लैक जोन जो होता है ओवर एक्सप्लॉयटेशन हुआ, वहाँ वाटर लेवल काफ़ी नीचे चला गया है, तो वहाँ पर केवल उन्हीं पंप्स को अलाउ किया जाएगा, only diesel pumps to be replaced provided they use micro irrigation techniques. केवल उन्हीं पंप्स को अलाउ किया जाएगा जहाँ पर जो है जो माइक्रो इरिगेशन टेक्निक को यूज़ करते हैं, अगर नहीं करते हैं तो उनको अलाउ नहीं किया जाएगा।
Whenever the grid reaches, the standalone solar pumps can be connected to the grid to feed solar powers depending on the grid capacity. अगर मान लीजिए अभी तो ये जो Component B है ये वो वाले पंप हैं जो स्टैंड अलोन पंप है जो डीजल पर चलते हैं, ग्रिड से कनेक्टेड नहीं है। इन फ्यूचर मान लीजिए अगर ग्रिड आता है तो, तो उस केस में जो है जो एक्सेस जो पावर है आपका, जब तक आप इरिगेशन के लिए चाहे जिस चीज़ के लिए यूज़ करने कर रहे हैं, उसके बाद जो एक्सेस सोलर पैनल्स तो हमेशा जनरेट करेगा और हमेशा पंप चलने चलेगा ही नहीं। जो एक एवरेज डेटा दिया गया है कि 150 दिन के आसपास ही चलता है, 365 दिन में, तो जो बैलेंस है या तो आप यूनिवर्सल पंप कंट्रोलर के थ्रू जो है, चार्ज कंट्रोलर के थ्रू आप अदर इक्विपमेंट्स भी चला सकते हैं। अगर नहीं चला रहे हैं, अगर ग्रिड आ जाता है तो जो एक्सेस पावर है आप ग्रिड में दे सकते हैं और जो रेट होगा वो उसमें स्टेट गवर्नमेंट जो रेगुलेटर होगा वो डिसाइड करेगा इसमें। तो ये इस कंपोनेंट में, इस प्रोविजन में ऑलरेडी रखा हुआ है। Web based remote monitoring system for performance monitoring, <coughs> MNRE specification and testing procedure to be followed. Obviously जो है इसके लिए टेस्टिंग प्रोसीजर ऑलरेडी मिनिस्ट्री ने निकाल रखा है। Central financial assistance to be released on benchmark cost और cost discovered through tenders whichever is lower. जो बेंचमार्क कॉस्ट होगा, जो टेंडर कॉस्ट होगा, जो भी इसमें कम होगा उस पर दिया जाएगा। Option of universal solar pump controller to enable use of solar power for other activities. इसमें जो यूनिवर्सल solarpump कंट्रोलर का जो ऑप्शन रखा गया है यूपी यूएसपीसी को, एक्चुअली इस पर कोई आपको सब्सिडी नहीं दी जाएगी, ये आपको अलग से करना पड़ेगा और ये आपके पास ऑप्शन रहेगा। अगर आप इसको लेना चाहते हैं, जो टेंडर में निकल के आएगा ये कॉस्ट भी निकल के आएगी और अलग से ये कॉस्ट होगी, तो अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, नहीं लेना चाहते हैं तो कोई आपके ऊपर बाइंडिंग नहीं। लेकिन इस वाले पोर्शन पे कोई आ, आ, कोई सब्सिडी नहीं दी जाएगी। लेकिन इसका एक बहुत सारे एडवांटेजेज हैं, क्यों इसको रखा गया है कि bidders to indicate additional cost of solar PV system with UPSC, the entire additional cost of solar PV system with UPSC would be borne by the farmer. ये इसलिए रखा गया है कि ये चूंकि स्टैंड अलोन पंप है, ग्रिड से कनेक्टेड है नहीं, तो केवल आप इरिगेशन के लिए अगर कॉस्ट लगाते हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे आप इक्विपमेंट्स चलाना चाहते हैं इस पंप के थ्रू, तो इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी। और क्यों नहीं आप चलाना चाहें, क्योंकि आपको अलग से तो पावर की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। सोलर पैनल जो अगर जनरेट कर रहा है पावर, तो आप इसको यूज़ करना चाहेंगे, तो इसलिए ये यूनिवर्सल सोलर पंप जो कंट्रोलर है इसकी ज़रूरत है और ये बहुत एक इंपॉर्टेंट है ये। State wise allocation of solar pump to be issued by MNRE once in a year. जो मिनिस्ट्री जो है हर साल जो है स्टेट्स को एलोकेट करेगी, मतलब स्टेट्स की रिक्वायरमेंट है कि मुझे इतने पंप्स की रिक्वायरमेंट है, आप मुझे एलोकेट कर दो, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है, ministry of new and renewable energy जो है स्टेट वाइज कैपेसिटी एलोकेट करेगी। Online portal for submission of proposed and progress, ये बोला गया है, मैंडेटरी है कि आप सिस्टम ऐसा बनाएंगे जो भी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है उस पर्टिकुलर स्टेट्स में, स्टेट गवर्नमेंट जिसको भी डेजिग्नेट करती है, डिस्कॉम को डेजिग्नेट करे या इरिगेशन डिपार्टमेंट को डेजिग्नेट करे या जिसको भी डेजिग्नेट करती है, वो जो सारा सिस्टम जो है पूरा ट्रांसपेरेंट बनाने की कोशिश करेंगे। ऑनलाइन पोर्टल बनाया जाएगा और उसमें रिक्वेस्ट मांगी मांगी जाएगी।
Sanction will be issued to the states on acceptance of allocation of and availability of states. Sanction issue किया जाएगा स्टेट्स को। Centralise tendering of solar PV pumping system through PSUs, इसमें सेंट्रलाइज रखा गया, टेंडरिंग का प्रोविजन रखा गया, हालांकि इसमें मॉडिफाई भी कर दिया गया क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स ने बोला कि जो रेट्स निकल के आ रहे हैं चाहे वो प्रॉपर जो है वो सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहे हैं। इसमें अभी जो मॉडिफाई करके बोला गया कि ठीक है, आप स्टेट्स भी जो है जो भी बैलेंस कैपेसिटी अगर नहीं आ रहा तो उसके लिए आप टेंडर निकाल सकते हैं। हालांकि अभी तक जो इसमें था energy efficiency services limited E E S L जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक पी एस यूज है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर में आती है, उसने सेंट्रलाइज टेंडर ऑलरेडी निकाला हुआ है और ऑलरेडी जो है स्टेट वाइज जो है बेंचमार्क कॉस्ट इसमें डिसाइड किया हुआ है। Selection of beneficiary and implementation by state implementing agency, जो स्टेट इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है जो इस स्कीम को इंप्लीमेंट कर रही है वो सिलेक्ट करेगी बेनिफिशरी को और सब कुछ ऑनलाइन प्रोसेस के थ्रू वो किया जाएगा। इसमें cluster based approach for allocation of allocation of districts to the selected bidders, जो बीडर्स जो इसमें सेलेक्ट किए जाएंगे टेंडरिंग के थ्रू, उसमें जनरली जैसे कोई एक बीडर है तो कोई एक डिस्ट्रिक्ट दिया जाए या क्लस्टर दिया जाए, सो that कि उसके लिए भी ईजी रहेगा। और उसका रीजन क्या है कि जो पंप लगाएगा या सोलर पैनल लगाएगा, जो दोनों कंपोनेंट लगाएंगे, वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि वो पाँच साल तक उसको मेंटेन भी करे। M C for five years maintenance to be part of supply, जो टेंडर होगा इसका ये पार्ट होगा, पाँच साल तक मेंटेन भी करना पड़ेगा उसके लिए। Provision of black listing in case of non performance, अगर जो सिस्टम इंटीग्रेटर है या जो डेवलपर है जो प्रोजेक्ट्स लगा रहा है, अगर वो सही से परफॉर्म, कुछ में अगर कुछ सिस्टम प्रॉब्लम आ गई, वो सर्विस नहीं दे पा रहा है पाँच साल के अंदर, तो उस केस में उसको ब्लैक लिस्ट किया जाएगा और इन फ्यूचर हो सकता है किसी टेंडर में पार्टिसिपेट ना करे। Vendor shall have, have one authorized service center in each operational district and helpline in local language. जो भी वेंडर होगा, चूंकि क्लस्टर बेस्ड जो है ऑब्वियसली एक वेंडर को एक डिस्ट्रिक्ट दिया जाएगा, ऐसा अगर अप्रोच है तो वो जो वेंडर है उसको एक सर्विस सेंटर आपको उस डिस्ट्रिक्ट में खोलना पड़ेगा और हेल्पलाइन भी खोलना पड़ेगा, किसी कुछ प्रॉब्लम हो तो वहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सके और सर्विस भी प्रोवाइड कर सके। Remote monitoring system shall be provided with each system and all data to be monitored through web portal. जहाँ तक पॉसिबल हो सके तो आपको रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम जो है सिस्टम में लगाना पड़ेगा सो that उसकी मॉनिटरिंग जो है ऑनलाइन की जा सके। <clears throat> इंस्टॉलेशन टाइमलाइन और पेनल्टीज, तो इस स्कीम के अंतर्गत आप कितने टाइम में क्या इंस्टॉल कर सकते हैं, तो जो भी इंस्टॉलेशन का जो टाइम दिया गया है, जो सोलर जो Component B के अंतर्गत जो पंप है प्लस सोलर पैनल जो है, आपको बारह महीने के अंतर्गत जो है जो जनरल कैटेगरी स्टेट्स हैं उनको जो है बारह महीने के अंदर करना है। जो स्पेशल स्टेट्स हैं जैसे कि north eastern states, hilly states, जो आइलैंड है, उनको पंद्रह महीने का टाइम दिया गया है। इसके बाद हम इसमें कुछ अगर कुछ इश्यूज आ रहे हैं, अगर उस पर्टिकुलर टाइम लाइन के अंदर अगर प्रोजेक्ट नहीं कंप्लीट हो पा रहा है, उसमें प्रोविजन भी रखा गया है कि ठीक है तीन महीने तक भी हम आपको एक्सटेंशन दे सकते हैं, और ये इसके लिए लेवल बनाया गया है मिनिस्ट्री के अंदर कर तो एम एन आर ई में जो ग्रुप हेड है, ग्रुप हेड है वो तीन महीने तक एक्सटेंशन कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए तीन महीने से ज़्यादा चाहिए आपको एक्सटेंशन, तो उसमें सेक्रेटरी लेवल पर आपको अप्रूवल इसमें दिया जा सकता है। लेकिन इसमें एक्सटेंशन तो दिया जाएगा, लेकिन जो सर्विस चार्ज जो रखा गया आपको दो परसेंट जो सर्विस चार्ज दिया जा रहा है सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस का, वो सर्विस चार्ज आपको डिडक्ट कर दिया जाएगा। तो इसमें देख लीजिए क्या दिया गया, अगर एक महीने तक डिले हो रहा है आपको दस परसेंट तक सर्विस चार्ज आपको डिडक्ट कर दिया जाएगा। अगर दो से तीन महीने का डिले है तो उस केस में आपको दस परसेंट और रिड्यूस कर दिया जाएगा। तीन से छः महीने का डिले है तो दस परसेंट और रिड्यूस कर दिया जाएगा, और छः महीने के बियॉन्ड है तो कोई सर्विस चार्ज आपको नहीं मिलेगा। तो जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है जिसको सर्विस चार्ज इसमें प्रोविजन रखा गया है कि आप ठीक आप इस स्कीम को इम्प्लीमेंट कराएँगे, जो स्टेट गवर्नमेंट जो जिस भी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी को डिप्यूट कर रही है। और इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी का मतलब ये है कि इसमें तो हालांकि एक सेंट्रलाइज टेंडर का प्रोविजन रखा गया है, फिर भी एक टेंडर निकालना, टेंडर के बाद रेट निकालना एक अलग है, फिर उस स्कीम को इम्प्लीमेंट करना, मतलब इसमें बेनिफिशरी को सेलेक्ट करना, फिर बेनिफिशरी सेलेक्ट करने के बाद फिर वहाँ पर प्रोजेक्ट लग रहा है नहीं लग रहा है, फिर उसके बाद मॉनिटरिंग करना है, तो इस सारा काम जो है इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी का पार्ट होता है, इसके लिए सर्विस चार्ज इसमें रखा गया है। No extension will be granted beyond six month, छः महीने के बाद कोई भी एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा। Only the system which are installed in all respects and commission within the stipulated time period will be considered for the release of C F A. अगर छः महीने से ज़्यादा अगर डिले होता है तो कोई भी आपको सी एफ ए भी नहीं मिलेगा और सर्विस चार्ज भी आपको नहीं मिलेगा। रिलीज ऑफ फंड, जो सब्सिडी का जो इसमें प्रोविजन रखा गया है, आप इसमें देख सकते हैं, जो सब्सिडी जो है थर्टी परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है, थर्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट देगी, थर्टी परसेंट बैंक देगा, उसके बाद दस परसेंट जो है जो फार्मर्स हैं चाहे जो एसोसिएशन है उनको अपना लगाना पड़ेगा मान लीजिए। लेकिन जो थर्टी परसेंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है, एम एन आर ई जो आपको सब्सिडी दे रही है, तो थर्टी परसेंट एक बार में ही थर्टी परसेंट जो है जो भी सी एफ ए जो अमाउंट है, टोटल अमाउंट है, वो एक बार में रिलीज़ नहीं करेगी। इसको तीन पार्ट में रिलीज़ करना है, तीन इंस्टॉलमेंट में रिलीज़ करना है। तो जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है, अगर आप अवार्ड प्लेस कर देते हैं, letter of award to the selected vendors, जैसे मान लीजिए पूरा टेंडर हो गया, टेंडर निकलने के बाद वेंडर सेलेक्ट हो जाता है और वेंडर सेलेक्ट के बाद वेंडर को आप अवार्ड प्लेस कर देते हैं, तो वेंडर के तो जो भी सब्सिडी का पोर्शन है, जो सी एफ ए पोर्शन है, उसका जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है अप टू फोर्टी परसेंट जो है उसमें इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी को रिलीज कर दिया जाएगा। उसके बाद सेकंड इंस्टॉलमेंट कब है, सेकंड इंस्टॉलमेंट आप दिया गया है इसमें कि आप पूरा जो फंड जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो रिलीज़ किया गया है अगर आप प्रॉपर यूटिलाइज कर लेते हैं, उसके लिए यूसी सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि हाँ ठीक है, जो टोटल जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो हमें दिया गया है प्रॉपर मैंने यूटिलाइज कर रखा है, और उसके लिए सर्टिफिकेट अगर वो प्रोड्यूस करते हैं, उसके बाद जो सी एफ ए का थर्टी परसेंट जो है नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट जो है फिर आपको रिलीज कर दिया जाएगा एज ए सेकेंड इंस्टॉलमेंट। उसके बाद जो थर्ड इंस्टॉलमेंट है, थर्ड इंस्टॉलमेंट आपको कब दिया गया है कि the balance eligible C F A along with the applicable service charges would be released on the acceptance of the project completion report in the prescribed format, utilization certificate as per the G F R and other related document by the ministry. जो लास्ट इंस्टॉलमेंट है, जिसको थर्ड इंस्टॉलमेंट यहाँ पर बोला गया है, जो लास्ट इंस्टॉलमेंट है पूरा फुल्ली प्रोजेक्ट अगर लग जाता है तो प्रोजेक्ट लग जाता है तो उसको कंप्लीशन रिपोर्ट सबमिट करना पड़ेगा, प्लस जो जो फर्स्ट और सेकंड इंस्टॉलमेंट जो दिए हैं वो फुल्ली अगर यूटिलाइज हो जाता है अमाउंट, उसके लिए यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट यूसी सबमिट करना पड़ेगा। ये सब सारे सर्टिफिकेट आप सबमिट करेंगे तो उसके बाद जो लास्ट इंस्टॉलमेंट है, लास्ट इंस्टॉलमेंट आपको पड़ेगा थर्टी परसेंट के आसपास, तो वो आपको फर्दर रिलीज़ कर दिया जाएगा। सब्सिडी का थर्टी परसेंट आपको जो बैलेंस है वो आपको last instalment third instalment release किया जाएगा। <clears throat> इसमें स्कीम के अंतर्गत जो है, जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है, जो इम्प्लीमेंट करेगा Component B, उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उसमें क्लियरली इसमें इस स्कीम में बताया गया है कि demand aggregation for solar agriculture pumps through online portal. सबसे पहले डिमांड एग्रीगेशन मतलब कितने लोगों की ज़रूरत है, एक डिमांड एग्रीगेट किया जाएगा और ये सारा जो प्रोसेस है ऑनलाइन ही किया जाएगा, online monitoring system, online portal के थ्रू किया जाएगा। Prepare proposal and submit to MNRE for sanction. फिर उसके बाद आप एग्रीगेट कर लेंगे भाई कि हमारे इस पर्टिकुलर एरिया में चाहे पूरे स्टेट्स में इतनी इतनी रिक्वायरमेंट है, वो इस रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप मिनिस्ट्री को प्रपोजल सबमिट करेंगे कि भाई मुझे इतने पंप्स सोलाइज करने की रिक्वायरमेंट है, तो मिनिस्ट्री को प्रपोजल सबमिट किया जाएगा। ओवरसी इंस्टॉलेशन ऑफ सिस्टम, उसके बाद जब सिस्टम जो टेंडर हो गया, सिस्टम लगना जा रहा है, तो आप उस चीज़ को फिर मॉनिटरिंग भी करेंगे। Inspection of install system and online submission of completion report to MNRE. System जो लग रहा है उसकी आप इंस्पेक्शन करेंगे, उसके बाद उसकी जो प्रॉपर रिपोर्ट है वो मिनिस्ट्री को सबमिट करेंगे। Submission of utilization certificate and audited statements of expenditure through EAT modules and disbursement of MNRE CFA. जो भी आपने अमाउंट यूटिलाइज किया है उसका प्रॉपर आप सर्टिफिकेट, यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट आप सबमिट करेंगे। ऑडिटेड अकाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर भी आप सबमिट करेंगे मिनिस्ट्री को। Online submission of monthly and quarterly progress report, जो भी अगर आप ये स्कीम इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो मंथली और क्वार्टरली बेसिस पर आप पूरी रिपोर्ट जो है मिनिस्ट्री को सबमिट करेंगे। Ensure project completion within given timelines and compliance of MNRE guidelines और स्टैंडर्ड्स। जो भी टाइमलाइन दिया गया है प्रोजेक्ट लगाने के लिए, तो आप ये कोशिश करेंगे कि उस टाइमलाइन के अंदर प्रोजेक्ट्स लगे और एमएनआरई की जो गाइडलाइंस और जो स्टैंडर्ड्स है उसको फॉलो करने की कोशिश करेंगे। ऑनलाइन और offline maintenance of records, records भी मेंटेन कोशिश करने करेंगे आप, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में दिया है। Real time monitoring through dedicated web portal, इसमें बोला गया कि जो जो भी सिस्टम लगेगा उसकी रियल टाइम मॉनिटरिंग जो है उसके लिए ऐसा डेवलप करेंगे सिस्टम की रियल टाइम मॉनिटरिंग किया जा सके। Performance monitoring of install system through third party, हो सकते कि आप हो सके तो थर्ड पार्टी आप इवेल्युएशन कराइए और उसकी मॉनिटरिंग करवाइए। Ensure compliance of AMC and training of locals by the vendors. जो पाँच साल का जिसमें जो भी टेंडर निकाला जाएगा तो उसमें पाँच साल के जो मेंटेनेंस का भी साथ इनबिल्ट सिस्टम है, तो ये कोशिश रहेगी कि पाँच साल प्रॉपर जो है एएमसी हो पा रही है नहीं हो पा रही है उसकी भी आप कंप्लायंसेस मेंटेन करेंगे और जो वेंडर है, जो लोकल लोग हैं, उसको प्रॉपर ट्रेनिंग भी देंगे।
Carrying out publicity of the scheme so as to increase awareness for which purpose advice of MNRE may also be adopted apart from its own publicity. आप पब्लिसिटी भी करेंगे। Any other activity to ensure successful implementation, और भी कुछ एक्टिविटी करना चाहते हैं सो that कि स्कीम इंप्लीमेंट हो सके। ये प्रॉपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बताया गया है कि जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है, जो भी स्टेट गवर्नमेंट जिसको डिप्यूट करती है इस स्कीम को, इस Component B को इम्प्लीमेंट करने के लिए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। तो ये फुल्ली Component B रहा। अब हम बात करते हैं Component C। जो Component C है बेसिकली ये ग्रिड कनेक्टेड जो पंप हैं ऑलरेडी उनको सोलराइज करने का इसमें प्रोविज़न है Component C में। तो इसमें क्या बेनिफिट मिलेगा बेसिकली, क्यों आ, क्या एडवांटेजेस हैं Component C अगर अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो discom will save on recurring deficit by low agricultural tariff. एक सबसे बड़ा एडवांटेज है Component C में, ये ग्रिड कनेक्टेड पंप है और इसका जो टैरिफ है, जो पावर टैरिफ है, वो टैरिफ बहुत सब्सिडाइज टैरिफ होता है, बहुत ही हेवी सब्सिडाइज टैरिफ होता है, जिससे कि कहीं कहीं स्टेट्स में तो फ्री में दिया गया। अगर पंजाब में जाएंगे तो इस पर कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाता है, और बहुत सारे स्टेट्स में एक रुपया, डेढ़ रुपया, दो रुपया ये रेट होता है। तो हाईली सब्सिडाइज टैरिफ है। तो अगर solarpump अगर लग जाता है तो ग्रिड से सप्लाई नहीं जाएगी, टैरिफ देना नहीं पड़ेगा, इनफैक्ट उस वहाँ से डिस्कॉम को बिजली भी मिलेगी। तो ये सब जो सब्सिडाइज वाला जो पोर्शन है ये हट जाएगा। Farmer will receive reliable day time power. Obviously जो अभी जो ग्रिड जो है, जो फीडर सेपरेशन है एग्रीकल्चरल के लिए, तो जो सप्लाई दी जाती है जनरली फार्मर्स को शाम रात के समय दी जाती है। <coughs> ये प्रोजेक्ट लग जाने से, सोलराइज हो जाने से फार्मर्स की रिलायबिलिटी बढ़ जाएगी, दिन में ही सप्लाई मिल जाएगी उसको। Farmers can sell excess power to the grid and increase their income. जो हमेशा तो इरिगेशन के लिए पंप चलाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ती है, साल भर में डेढ़ सौ से एक एवरेज जो डेटा निकाला गया डेढ़ सौ टाइम तक दिन तक ही ज़रूरत पड़ती है। उसके अलावा जो है एक्सेस जो पावर है आपको, उसके अलावा जो बैलेंस दिन है वो ग्रिड में फीड करेगा, उसलिए उसको बिजली मिलेगी, इनकम उसकी बढ़ सकती है सेल करेगा तो। Farmers will be incentivise to conserve energy as well as ground water. Obviously अगर आपको ग्रिड में सप्लाई बिजली बेचने से अगर पैसा मिल रहा है तो फार्मर्स की यही कोशिश रहेगी कि क्यों अधिक से अधिक मैं इसको बिजली बेच सकूं डिस्कॉम को, सो that मुझे इनकम मिल सके। तो वो एक प्रॉपर यूटिलाइज करेगा, हमेशा पंप चलाने की कोशिश नहीं करेगा। पंप चलाएगा तो फिर वो बिजली उसकी यूज़ करेगी तो बिजली डिस्कॉम को नहीं बेचेगा। इसलिए वो हमेशा कोशिश रहेगी कि सो that कि ये जो ग्राउंड जो है मैं अधिक से अधिक पैसे कमा सकूं और जितना ज़रूरत पड़ेगी उतना ही वो पंप चलाएगा। No additional electricity load on the grid for agricultural pump. Pump और ग्रिड के ऊपर और ज़्यादा लोड नहीं आएगा पंप को सोलराइज करने का, पंप को ग्रिड कनेक्टेड करने का। जो ऑलरेडी जो ग्रिड कनेक्टेड है वो तो है ही, और अगर हैं भी तो अलग से इसको लोड नहीं बढ़ेगा। ये तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो Component C का आप देख सकते हैं बहुत बहुत सारे एडवांटेजेस दिए हुए हैं। अगर फुल्ली इम्प्लीमेंट हो जाता तो काफ़ी बेनिफिट रहेगा स्टेट्स गवर्नमेंट को, क्योंकि हेवी सब्सिडी दी जाती है। अब इसमें टारगेट्स क्या रखे हैं हम उसको देख लेते हैं। तो जो टारगेट कैपेसिटी रखी गई इसमें 15 लाख रखी गई है। आप देख सकते हैं Solarisation of Agriculture पहले ये 10 लाख था, जिसका कि कैपेसिटी बढ़ा करके फिर 15 लाख कर दिया गया। अगर ये 15 लाख जो पंप हैं अगर फुल्ली इम्प्लीमेंट हो जाते हैं तो टोटल जो जो सोलर पावर की जो कैपेसिटी आ सकती है ग्यारह हज़ार दो सौ मेगावाट तक आ सकती है। मतलब सोच सकते हैं इलेवन पॉइंट टू गीगावाट, काफ़ी ह्यूज कैपेसिटी आ सकती है। और जो इसमें पंप कैपेसिटी जो मैक्सिमम दिया हुआ है seven point five horse power तक के पंप को ही इसमें सोलाइज करने का प्रोविज़न रखा गया। हालांकि बड़े पंप भी हम कर सकते हैं, लेकिन जो सब्सिडी का जो लिमिट है वो seven point five horse power pump की कैपेसिटी के लिमिट तक ही है। Solarisation capacity permitted in kilowatt peak, चूँकि चूँकि ग्रिड से कनेक्टेड है तो इसमें ये बोला गया है कि आप मैक्सिमम जो सोलर पैनल कितना लगा सकते हैं, क्योंकि ये ग्रिड से कनेक्टेड नहीं है तो उस पर लिमिट नहीं दिया हुआ है और वो mnre स्पेसिफिकेशन जो स्टैंडर्ड उसको फॉलो करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर लिमिट दी हुई है, क्लियरली दी हुई है। जो पंप की कैपेसिटी है, पंप की कैपेसिटी का टू टाइम्स सोलर पैनल ही लगा सकते हैं। मान लीजिए जितने, अगर मान लीजिए चार किलो वाट का पंप है तो आप आठ किलो वाट तक का ही सोलर पैनल लगा सकते हैं। तीन किलो वाट का पंप है तो छः किलो वाट तक का ही आप पैनल लगा सकते हैं। तो जो जो पंप की कैपेसिटी है उसका टू टाइम्स तक ही लगा सकते हैं। तो seven point five horse power का पंप है मैक्सिमम, तो उसका टू टाइम्स मतलब फिफ्टीन हार्स पावर के इक्विवेलेंट जो सोलर पैनल है वो लगा सकते हैं। Solarization of higher capacity allowed with limit of CFA up to seven point five horse power. आप इसमें दिया गया है कि seven point five horse power से ज़्यादा पंप को भी आप सोलाइज कर सकते हैं, लेकिन लेकिन जो सब्सिडी जो प्रोविज़न है, सब्सिडी प्रोविज़न की लिमिट आपकी seven point five horse power तक ही रहेगी। और इसको कौन कर सकता है, इस Component C को इम्प्लीमेंट कौन कर सकता है, कौन इसमें एलिजिबल है, basically eligibility individual farmers, water user association and community cluster based irrigation system eligible under this scheme. जो फार्मर्स हैं या जो एसोसिएशन है, water user association, farmer association, वो इसमें एलिजिबल हैं। इसमें जो जो ग्रिड कनेक्टेड जो ये पंप है, तो जो एक्सेस जो पावर होगी, जब आप पंप यूज नहीं कर रहे हैं तो एक्सेस पावर जो है आप डिस्कॉम को दे देंगे। जो टैरिफ जो है, टैरिफ ऑलरेडी इसमें दिया गया है कि या तो स्टेट या जो रेगुलेटर जो है वो टैरिफ डिसाइड किया जाएगा, ऑलरेडी प्री डिटरमिन्ड टैरिफ होगा, उस टैरिफ पर ही आप जो भी होगा आप डिस्कॉम को दे देंगे और उसके इक्विवेलेंट आपको जो इनकम मिलेगी मिलेगी। इसके लिए आप इसमें एक प्रॉपर मीटरिंग अरेंजमेंट होगा, मीटर लगेगा। अब सब्सिडी कितना है उसके लिए बताया गया है कि सीएफए जो है आपका सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस जो सब्सिडी जो है इसमें तीस percent of the benchmark cost है, टेंडर कॉस्ट which is low. ये स्टैंडर्ड आपका टर्म्स है। Component B में भी सेम यही था और Component C में भी यही है कि इसमें जो मिनिस्ट्री जो है बेंचमार्क कॉस्ट डिसाइड करेगी या टेंडर निकाला जाएगा। टेंडर के थ्रू जो भी जो दोनों में से जो भी मिनिमम कॉस्ट होगा, जो जो होगा उस पर आपको सब्सिडी दी जाएगी। इसमें भी सेम वैसे वही पैटर्न है आपका। थर्टी परसेंट सब्सिडी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, थर्टी परसेंट सब्सिडी आपको स्टेट गवर्नमेंट देगी, थर्टी परसेंट तक आपको लोन मिल जाएगा। नाबार्ड या बहुत सारे जो बैंकिंग जो हैं वो आपको थर्टी परसेंट तक लोन दे देंगे। दस परसेंट ही आपको जो फार्मर्स हैं, जो एसोसिएशन है, दस परसेंट ही आपको देना पड़ेगा। तो ये भी एक बहुत एक वायबल एक स्कीम है और इसमें काफ़ी अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता तो काफ़ी सही भी रहेगा। काफ़ी बहुत सारे एडवांटेजेज हैं इस स्कीम के। तो आप समझ गए हैं ना, thirty percent central government subsidy दे रही है, थर्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट दे रही है, थर्टी परसेंट तक आपको लोन मिल जाएगा, दस परसेंट ही आपको केवल देना पड़ेगा। और जो स्पेशल कैटेगरी के स्टेट्स हैं, जैसे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, हिली स्टेट्स हैं, तो वहाँ तो और भी आपको कम देना पड़ेगा। थर्टी परसेंट की जगह पर आपको फिफ्टी परसेंट जो है आपको सब्सिडी दी जा रही है और थर्टी परसेंट आपको स्टेट्स दे देगा, तो fifty plus thirty eighty percent, जो ट्वेंटी परसेंट बच रहा है उसमें आप बैंक कितना देता है उस पर डिपेंड करता है, मतलब आपको बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। <clears throat> इसमें और भी देख लेते हैं। Priority to small and marginal farmers and preference to farmers using micro irrigation system. देखिए इस पूरे स्कीम में जो है Component B और Component C में माइक्रो इरिगेशन सिस्टम पर काफ़ी जोर दिया हुआ है और यही बोला गया कि जो मार्जिनल फार्मर्स हैं, जो छोटे किसान हैं, उनको भी प्रेफरेंस दी जाएगी। In dark black zones solarization of pumps only if they use micro irrigation system. जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि डार्क ब्लैक जोन्स बेसिकली वो वाले जोन्स हैं जिनका ग्राउंड वाटर लेवल काफ़ी नीचे चला जाता है, तो वहाँ पर अगर पंप को सोलराइज करना है तो केवल उन्हीं पंप्स को सोलराइज किया जाएगा जो माइक्रो इरिगेशन सिस्टम को यूज़ करते हैं, टेक्निक को यूज़ करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो वहाँ पर सोलराइज नहीं किया जाएगा। Feeder wise implementation to be carried out, all agricultural pumps in a feeder will be solarized. इसमें बताया गया कि एक या तो इंडिविजुअल पंप्स को सोलराइज किया जाएगा, अगर मान लीजिए किसी फार्मर्स के पास कोई इंडिविजुअल पंप है तो वो सोलराइज किया सकता है। इसमें जो फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी है फीडर लेवल Solarisation, मतलब एक फीडर पर मान लीजिए दस पंप हैं तो पूरे फीडर को ही सोलराइज किया जाएगा और जो भी एक रेफरेंस लेवल है, कंजम्पशन लेवल है, उस लेवल के हिसाब से फिर वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। एक अलग वो मेथोडोलॉजी है। बेसिकली आप समझ गए कि दो, तो इस, इस Component C में जो है, जो फिफ्टीन एक्स का पंप है उसमें दो, दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फिफ्टी परसेंट जो है इंडिविजुअल पंप्स को सोलराइज किया जाएगा और फिफ्टी परसेंट जो है फीडर लेवल पर ही सोलराइज किया जाएगा। सीधे बड़ी कैपेसिटी आ जाएगी आपकी और पूरे फीडर को ही सोलराइज करेगी। Indigenous component to be used बहुत इंपॉर्टेंट है। डीसीआर डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट बोलते हैं। जो पंप है प्लस जो पैनल है उसमें इंडिजीनियस चीज़ों को यूज़ किया जाएगा और बहुत बड़ा एक इसकी स्कीम का एडवांटेज यही है कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दे रहा है ये। Discom will ensure must run status to the solarized feeder. जो भी फीडर को सोलराइज किया जाएगा डिस्कॉम इस चीज़ को इंश्योर करे कि मस्ट रन स्टेटस वाली कैटेगरी में रहे, मतलब कोई टेक्निकल साइड से अगर प्रॉब्लम हो तभी आ, उस प्लांट्स को वहाँ से जो इलेक्ट्रिसिटी वहाँ रोकी जाएगी, अदरवाइज नॉर्मल तरीके से कमर्शियल एंगल से उसको नहीं रोका जाएगा। AMC for five years maintenance to be part of supply, जो भी टेंडर निकाला जाएगा उसका एक इंटीग्रेटेड पार्ट आपका पाँच साल के लिए एएमसी भी रहेगा, मतलब इंक्लूडिंग रहेगा। Provision for black listing in case of non performance, अगर कोई भी डेवलपर अगर इस प्रोजेक्ट्स को इम्प्लीमेंट कर रहा लगा रहा है, जो सिस्टम इंटीग्रेटर है, तो अगर वो सही से अगर मैनेज नहीं कर पा रहा, अगर कुछ प्रॉब्लम आ गई और मेंटेन नहीं कर रहा है, तो उसको इसमें ये बोला गया इस स्कीम में कि उसको ब्लैक लिस्ट किया जा सकता है और आगे नेक्स्ट टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। Vendor shall have one authorise centre centre in each operational district and a helpline in local language. ये Component B की तरह ही है। जनरली पर्टिकुलर जिस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में एक ही वेंडर हो सकता है डिप्यूट किया जाए और वहाँ पर आ, वो अपना सर्विस सेंटर जो है प्रॉपरली ओपन करे और लोकल लैंग्वेज में चीज़ों को हेल्पलाइन मतलब हेल्पलाइन जो भी है लोकल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करे। Remote monitoring system shall be provided with each system and all data to be monitored through web portal. Obviously component B की तरह ये रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम को इंप्लीमेंट किया सो that कि ऑनलाइन मॉनिटरिंग की जा सके, सिस्टम के परफॉर्मेंस कैसे किया जा रहा है। ये implementation थ्रू डिस्कॉम, जेनको और department designated by state government. State government जो है इस Component C को इम्प्लीमेंट करने के लिए किसी भी अपनी जो डिपार्टमेंट को डेजिग्नेट कर सकती है, और हालांकि इसमें ऑप्शन दिया है कि डिस्कॉम इसको इम्प्लीमेंट कर सकता है या जनरेटिंग कंपनी जो है उस पर्टिकुलर, या कोई भी डिपार्टमेंट जो भी स्टेट गवर्नमेंट जिसको भी डिप्यूट करे उसको इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी बना सकती है। सर्विस चार्ज जो भी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी होगी जो इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करेगा उसके लिए सर्विस चार्ज का रखा गया दो percent of the C F A, जो भी आपका सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंट या सब्सिडी जो है उसका दो परसेंट जो है ये सर्विस चार्ज दिया जाएगा, और मिनिस्ट्री जो है उसका कुछ पोर्शन रख लेगी एडवर्टीजमेंट और बहुत सारी चीज़ों को अगर इम्प्लीमेंट करना है तो। Implementing agencies to select vendor through transparent bidding, जो भी जो वेंडर को सेलेक्ट करने का प्रोसेस है बिडिंग के थ्रू किया जाएगा और ट्रांसपेरेंट बिडिंग के थ्रू किया जाएगा। ये web based remote monitoring system पर परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग, जो परफॉर्मेंस के लिए जो भी जस्ट बताया गया है कि वेब बेस्ड मॉनिटरिंग सिस्टम होगा, रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम होगा। System states may formulate state specific policy for grid connected solar pump customise to need for the respective states. Her state अपने हिसाब से पॉलिसी डिसाइड करेगा कि हमें जो भी ग्रिड कनेक्टेड पंप उनको कैसे सोलराइज करना है। Online portal for submission of proposals and progress, सब कुछ ऑनलाइन मॉनिटरिंग ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। Sanction will be issued to states on acceptance of allocation and confirmation of states UT share. जो मिनिस्ट्री जो है सैंक्शन की जाएगी on the on the request from the state government. और इस स्कीम के अंतर्गत क्या टाइमलाइन और क्या पेनल्टीज है, तो Component B की तरह ही है, बारह महीने के अंदर इस जो जनरल कैटेगरी के स्टेट्स हैं उनको बारह महीने का टाइम दिया गया है। जो स्पेशल स्टेट्स हैं जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और हिली स्टेट्स हैं उनको पंद्रह महीने का टाइम दिया गया है। और इसमें जो प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन जो टाइमलाइन है उसको छः महीने तक भी एक्सटेंशन का प्रोविज़न रखा गया है with some पेनल्टीज तो पेनल्टी प्रोविज़न क्या है? एक तो ये है कि जो जो प्रोविज़न है आप बी की तरह भी Component B की तरह ही है कि ग्रुप हेड जो है तीन महीने तक का आप उसमें दे सकता है और उसके ऊपर बियॉन्ड अगर देना है तो आपको सेक्रेटरी लेवल का इसमें अप्रूवल चाहिए। लेकिन सर्विस चार्ज जो है आपको डिडक्ट हो जाएगा और सर्विस चार्ज कैसे, अगर मान लीजिए एक महीने का डिले होता है इंप्लीमेंटेशन में तो जो भी सर्विस चार्ज एप्लीकेबल है उसका दस परसेंट डिडक्ट कर दिया जाएगा। दो से तीन महीना का डिले होता है तो उस केस में दस परसेंट और डिडक्ट कर दिया जाएगा। तीन से छः महीने डिडक्ट करता है तो दस परसेंट और डिडक्ट कर दिया जाएगा। उसके बियॉन्ड अगर छः महीने के बियॉन्ड होता है तो सर्विस चार्ज ही आपको नहीं दिया जाएगा। सेम फंड जो है, सब्सिडी जो है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है, जो सब्सिडी का पोर्शन है वो कैसे रिलीज करेगी, तो Component B की तरह ही इसमें भी सेम वही सेम प्रोविज़न है, तीन इंस्टॉलमेंट में रिलीज किया जाएगा। जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है, जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है सब्सिडी का फोर्टी परसेंट जो है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है। और अगर ऑर्डर प्लेस कर दिया जाता है, ऑर्डर जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी अगर ऑर्डर प्लेस कर देती है, एल प्लेस कर देती है, अवार्ड कर देती है, तो उस केस में जो है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रिलीज किया जाएगा जो कि सब्सिडी का फोर्टी परसेंट होगा। उसके बाद जो जो सेकेंड इंस्टॉलमेंट, जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट है तब किया जाएगा जब आप जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी को रिलीज़ किया गया, अगर वो उसके लिए वो फुल्ली यूटिलाइज कर लेता है, उसके लिए यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट देना पड़ता है, स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर देना पड़ता है। तो यूसी जो एस ओ एस ओ ई अगर प्रोड्यूस करते हैं तो सेकेंड इंस्टॉलमेंट वो क्लेम कर सकते हैं। सेकेंड इंस्टॉलमेंट जो है सब्सिडी का थर्टी परसेंट है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट है, थर्ड इंस्टॉलमेंट जो कि लास्ट इंस्टॉलमेंट है, अगर पूरा प्रोजेक्ट फुली कंप्लीट हो जाता है और वो प्रोजेक्ट कंप्लीशन रिपोर्ट सबमिट करते हैं, प्लस जो यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट जो भी इससे पहले मिनिस्ट्री ने जो सब्सिडी दी है फुल्ली, उसके लिए अगर सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करते हैं, यूसी प्रोड्यूस करते हैं, स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर प्रोड्यूस करते हैं, उसके उस बेसिस पे जो है लास्ट इंस्टॉलमेंट प्रोड्यूस की जाएगी, दिया जाएगा और जिसमें कि सर्विस चार्ज भी इंक्लूड होगा। Component C में सेम जैसे Component B की तरह ही जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है बताया गया इसमें, इस स्कीम में बताया हुआ है कि issue additional instruction condition such as minimum solarization level of feeders, जो है कितना minimum level of solarization feeders किया जा सकता है, वो कंडीशन जो है इंस्ट्रक्शन है इशू करेगी। Issue connectivity standards regulation if required and facilitate connected to the grid, जो भी है ग्रिड से कनेक्ट करने में हेल्प करेगा और इससे जो रिलेटेड जो स्टैंडर्ड्स है रेगुलेशन है वो सब भी बताएगा। Selection of feeder for solarization and demand aggregation for solarization of pump. Demand aggregation बहुत एक इंपॉर्टेंट है। एक्चुअल अगर पूरे स्टेट से मेरी कितनी डिमांड है, कितने पंप्स को सोलाइज किया जा सकता है, उसके लिए पूरा एग्रीगेट करेगा जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। उसी बेसिस पर जो है प्रपोजल जो है मिनिस्ट्री को सबमिट करेगा, मिनिस्ट्री इसको सैंक्शन करेगी। ऑनलाइन टेंडरिंग जो कंडक्ट टेंडरिंग प्रोसेस जो है पूरे पंप को लगाने के लिए, सोलाइज करने के लिए टेंडरिंग प्रोसेस जो है एम एन आर ई गाइडलाइंस के हिसाब से जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी निकालेगा। इंस्टॉलेशन को ओवरसी करेगा, मॉनिटरिंग करेगा।
Inspection of install system and online submission of completion reports to MNRE, वही है सिस्टम का इंस्टॉलेशन कैसे चल रहा है उसका इंस्पेक्शन करेगा, प्लस प्रॉपर जो रिपोर्ट है वो मिनिस्ट्री को सबमिट किया रहेगा। Disbursement of MNRE C F and submission of utilization certificate, audited statement of expenditure through E A T module, जैसे कि मैंने जस्ट बताया आपको कि जो सब्सिडी दी जाएगी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी को उसके लिए जो है प्रॉपर रिपोर्ट सबमिट करेगा, प्लस जो भी यूसी जो है यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट है, स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, जो ई ए टी मॉड्यूल के थ्रू सबमिट करेगा। Online submission of monthly and quarterly progress report, proper monthly quarterly report ministry को बताया गया। Ensure project completion within given timelines and compliance of MNRE guidelines and standards. ये इंश्योर करेगा कि जो भी टाइमलाइन दिया गया है बारह महीना और पंद्रह महीने का जो टाइमलाइन है उस टाइमलाइन के अंतर्गत प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाए। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों रिकॉर्ड मेंटेन करने की कोशिश करेगा। Real time monitoring through dedicated web portal, performance monitoring of install system through third party, ensure compliance of uh, annual maintenance contracts and training of locals by vendors, carrying out publicity of the scheme so as to increase awareness for which proposed advice of MNRE may also be adopted apart from its own publicity, any other activity to ensure successful implementation of the program. तो ये बेसिकली इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी जो Component C को इम्प्लीमेंट करेगा, डिस्कॉम इम्प्लीमेंट करे या कोई जनरेटिंग इम्प्लीमेंट करे या जिस जिस एजेंसीज को भी स्टेट गवर्नमेंट डिप्यूट करे, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये यहाँ पर डिफाइंड है। बेसिकली Component C जो इनिशियल जब लॉन्च किया गया था तो उस समय जो फीडर लेवल Solarisation का कोई प्रोविजन नहीं रखा गया था, इंडिविजुअल पंप को सोलराइज करने का रखा गया था। बाद में इस स्कीम को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया गया था और स्कीम में जो Component C जो है उसमें कैपेसिटी जो है फिफ्टीन लाख बढ़ा दस लाख से पंद्रह लाख कर दिया गया था और उसमें ये बोल दिया गया कि फिफ्टी परसेंट जो है इंडिविजुअल पंप्स को सोलराइज करेंगे plus fifty percent feeder level पर सोलराइज करेंगे। तो ये जो बेसिकली उसी के ऊपर है Solarisation of agricultural feeder, सीधे हम फीडर्स को ही सोलराइज करेंगे, इंडिविजुअल पंप्स को नहीं करेंगे। Feeder level solarization guidelines have been issued which allow the distribution company to solarize agricultural feeder. Already guidelines इसमें इशू किया जा चुका है। Where feeders have already been separated for agriculture purpose, already अगर मान लीजिए फीडर सेपरेटेड है, the feeders may solarize under the scheme by installing solar power plants of the sufficient capacity. अगर मान लीजिए ऑलरेडी फीडर सेपरेटेड है, केवल उससे जो एग्रीकल्चर पंप है उस फीडर पर केवल वही है, उसके लिए अभी जस्ट आप इसको टेंडर्स निकाल सकते हैं और सोलराइज कर सकते हैं। This is in addition to existing provision of solarization of individual grid connected agricultural pump. जो भी इंडिविजुअल ग्रिड कनेक्टेड पंप है उसके अलावा ये Solarisation का प्रोसेस रखा हुआ है। This, this provision will also allow the state government to carry out solarization of agricultural feeder in capex or resco, resco mode and provide power to farmers free or at the nominal rates. ये बताइए दोनों मॉडल इसमें आप यूज कर सकते हैं सोलराइज करने के लिए, कैपेक्स मोड और रेस्को मोड दोनों कर सकते हैं। कैपेक्स मोड से मतलब ये है कि इन्वेस्टमेंट जो है डिस्कॉम चाहे तो खुद भी कर सकता है, प्रोजेक्ट लगा देगा। रेस्को मोड से मतलब ये है कि जो डेवलपर जो है जो इंस्टॉल करेगा वो इंस्टॉल करेगा। इसके लिए क्या है कि टैरिफ बेस्ड पर बिडिंग होती है, रेस्को मोड में जनरली टैरिफ बेस्ड पर बिडिंग होगी, जो मिनिमम टैरिफ कोट करता है उसको प्रोजेक्ट अवार्ड किया जाएगा और वो प्रोजेक्ट लगाएगा और वो डिस्कॉम से एग्रीमेंट करेगा और डिस्कॉम उसको जो भी पीपीए के हिसाब से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी उसको पैसा मिलेगा। कैपेक्स मोड में डिस्कॉम खुद ही इन्वेस्टमेंट करेगा और जो भी टैरिफ, जो म्यूचुअल टैरिफ होगा, जो फार्मर्स को एडवांटेज मिलेगा, वो एक स्टेट गवर्नमेंट या रेगुलेटर इसको डिसाइड करेगा। Solarisation of Agriculture feeder, तो इसमें क्या प्रोविजन है, कैसे है? Government will provide thirty percent subsidy for solarisation of agriculture feeder. Same वही है Component C में, जो थर्टी परसेंट जो बेंचमार्क कॉस्ट या जो टेंडर कॉस्ट है उसका जो थर्टी परसेंट कॉस्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसमें सब्सिडी देगी। The requirement of total annual power for an for an agriculture feeder will be assessed and solar power plant of capacity that can cater to the requirement of annual power for the agriculture feeder can be installed either through capex mode या रेस्को मोड। जो भी इस फीडर पर जितने सारे जो पंप लगे हुए हैं उस फीडर्स पे, इन उनका एनुअल क्या है, उस एनुअल रिक्वायरमेंट क्या है, पहले वो उसके लिए डेटा बनाएगा। कोई अगर एक 150 डेज चलाता है, कोई 100 डेज चलाता है, कोई 120 डेज, जो भी, क्योंकि अगर उस फीडर पर है तो ऑलरेडी मीटर लगा होगा, तो मीटर की रीडिंग से इस चीज़ को एसेस किया जाएगा कि इनकी एनुअल रिक्वायरमेंट एक साल की कितनी है। इन कैपेक्स मोड, जो कैपिटल एक्सपेंडिचर मोड है, the annual subsidy being presently provided for supply of electricity to agriculture pump by the state government can be used to repay the loan in five to six years. जो बताया कि कैपेक्स मोड में लगता है, तो अगर इसका सबसे एडवांटेज है कि पाँच से छः में ही लोन रीपे हो जाएगा। फिर solar power will available free of cost and outflow from state government exchequer on account of electricity subsidy for agriculture will come to end. ये बहुत एक मैंने बताया ना कि स्कीम बहुत ही एक एडवांटेज, बहुत एडवांटेजेस है इस स्कीम का। बहुत सब्सिडी जाती है, हर साल बहुत सब्सिडी दी जाती है। अगर ये Component C जैसे इसमें बताया गया फीडर लेवल Solarisation में अगर ये कंपोनेंट कैपेक्स मोड में लग जाता है तो पाँच से छः साल में एक तरह से पे बैक पीरियड आ जाएगा आपका, क्योंकि ह्यूज सब्सिडी दी जाती है। और फर्दर जो है वो एक तरह से फ्री हो जाएगी, जो इलेक्ट्रिसिटी जो है आपकी फ्री हो जाएगी। और या तो आप किसानों का फ्री में दे सकते हैं बिजली, या या जैसा भी चाहें जो भी प्रोविज़न है आप उस टाइप से कर सकते हैं। For water and energy conservation, the discom shall assess the average power requirement by farmers on of an area depending upon pump capacity and various other factors. This power requirement will be treated as their benchmark consumption. Obviously अगर Component C में फीडर लेवल पे हो रहा है तो किसान का पंप तो इंडिविजुअल सोलाइज हो नहीं रहा है, तो इंडिविजुअल मीटर्स तो लग नहीं रहे हैं, तो उसको किसानों को कैसे पता चला कि एक्सेस जो एनर्जी है, जितनी मेरी रिक्वायरमेंट है मैं ग्रिड में फीड करूँगा और मुझे उसका पैसा मिलेगा। तो उसमें यही बताया गया है कि पहले जो भी मीटर की जो रीडिंग है, जो किसान है एक साल में कितना कंज्यूम करता है, वो एक डेटा एसेस कर लेंगे। वो डेटा एसेस करने के बाद वो बेंचमार्क कॉस्ट हो जाएगा। उसके अलावा जो जितनी टोटल जनरेट होगी उस फीडर पर, जो भी प्रोजेक्ट लगेगा और फीडर पर जो टोटल जनरेट होगी उसी उस पर जितने सारे पंप्स लगे होंगे उसी रेशियो में डिवाइड कर दिया जाएगा। उसके बाद जो बेंचमार्क कॉस्ट के बाद जो एक्सेस एनर्जी होगी, जो पावर जो डिस्कॉम को जाएगा, वो डिस्कॉम एक तरह से किसान को जो है फार्मर्स को वो एज ए एक्स्ट्रा इनकम की तरह दिया जाएगा। तो discom shall incentivise farmers for consuming power less than benchmark consumption. Such saving of power shall be treated as surplus power injected by farmers and they will be paid by discom against this saved as a predetermined tariff. Obviously मान लीजिए इसको ये बताया कि एक बेंचमार्क कॉस्ट मान लीजिए एक निकल जाता है कि 150 यूनिट्स आप पूरे एक साल में कंज्यूम करता है वो किसान, वो बेंचमार्क कॉस्ट होगा। किसान और मीटर अगर अगर वो पंप चलाएगा तो मीटर तो लगा ही रहेगा। तो अगर 150 यूनिट से कम अगर कंज्यूम करता है, मान लीजिए 100 यूनिट ही कंज्यूम करता है, तो जो 50 यूनिट की जो सेविंग होगी वो किसान के लिए सेविंग हो जाएगा और किसान जो है उसको जो भी टैरिफ जो डिसाइड करेगा स्टेट गवर्नमेंट या रेगुलेटर जो डिसाइड करेगा, उस टैरिफ के हिसाब से किसान को वो एक तरह से इनकम हो जाएगी, वो डिस्कॉम जो उसको दे देगा। तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि किसान जो है जितना ज़रूरत होगी, जितना ज़रूरत होगा उतना ही चलाएगा पंप, एक्सेस नहीं चलाएगा। तो इससे वाटर का जो है कंजर्वेशन भी हो जाएगा और इलेक्ट्रिसिटी की सेविंग भी हो जाएगी और इनकम भी बढ़ जाएगी। <clears throat> तो ये बेसिकली तीनों कंपोनेंट आपके हो गए। Component ए जो है इसे जस्ट आपने मेरे पहले वाले वीडियो में देखा होगा, काफ़ी डिटेल में मैंने बताया। फिर ये Component B और सी में है जो है इस पोर्शन में मैंने कवर किया है। और अगर हम बात करते हैं कि अभी तीनों कंपोनेंट का स्टेटस क्या है, प्रेजेंट स्टेटस क्या है, ये जो डेटा लिया है मैंने ministry of new and renewable energy ने एक पीआईबी प्रेस रिलीज जारी किया था, जिसमें कि 2021 का एनुअल रिपोर्ट्स के बारे में बताया कि उसने क्या क्या अचीव किया है। तो उस पर, उस, उस रिपोर्ट से मैंने ये तीनों कंपोनेंट का भी प्रेजेंट स्टेटस क्या है ये मैंने बताया, बनाया है। तो Component ए की बात करते हैं। कंपोनेंट में जो टोटल टारगेट कैपेसिटी आपका दस हज़ार मेगावाट है, टेन गीगावाट है, और अभी तक मिनिस्ट्री ने पाँच हज़ार मेगावाट जो है स्टेट्स को एलोकेट कर रखी है कैपेसिटी, सैंक्शन कैपेसिटी पाँच हज़ार मेगावाट है और इसमें बीस मेगावाट की कैपेसिटी लग भी गई है। और अगर आप देखेंगे, ट्रैक करेंगे तो आप इसमें देखेंगे बहुत सारे टेंडर्स भी निकले हुए हैं Component ए में। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, झारखंड, उड़ीसा, यूपी, बहुत सारे स्टेट्स ने, कर्नाटका, बहुत सारे स्टेट्स ने इसमें कंपोनेंट के अंतर्गत अंतर्गत जो है टेंडर्स निकाला हुआ है और बहुत ऑनगोइंग प्रोसेस है, बहुत ही सक्सेसफुल है ये। Component B की बात करते हैं। Component B में जो टोटल टारगेटेड कैपेसिटी आपके ट्वेंटी लाख पंप का है, जिसमें मिनिस्ट्री ने 3.6 लाख पंप जो है ऑलरेडी सैंक्शन किया हुआ है और इसमें 75,000 से ज़्यादा पंप अभी लग भी गए हैं। Component C की बात करते हैं। Component C में 15 लाख पंप है, जिसमें मिनिस्ट्री ने ऑलरेडी 10 लाख पंप, सोचिए over 10 lakh pump already sanction कर चुके हैं स्टेट्स को, और इसमें 1000 पंप से ज़्यादा अभी लग भी लग भी गए हैं। और इसका जो फीडर लेवल Solarisation का जो प्रोग्राम है ये काफ़ी सक्सेसफुल है और स्टेट्स गवर्नमेंट इसमें काफ़ी इंटरेस्ट ले रही है। इसके लिए भी काफ़ी टेंडर्स स्टार्ट हो गए हैं, बहुत सारे टेंडर्स भी निकल गए हैं। तो ये तीनों कंपोनेंट जो है कुसुम स्कीम का प्रेजेंट स्टेटस है as on thirtieth November twenty twenty one.
तो होप दोस्तों ये जो कुसुम स्कीम के अंतर्गत जो कुसुम स्कीम का जो स्टेटस है, कुसुम स्कीम के अंतर्गत है क्या चीज़, मेरी कोशिश थी कि काफ़ी डिटेल में बता सकूँ और तीनों कंपोनेंट मैंने कवर कर लिया है। तो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो आप मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड करिए। फिर आपसे नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट स्कीम के साथ, नए स्कीम के साथ। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।